What's up YouTube, welcome back to my channel a man on road. और आज मैं हूँ सांकरी में और कर रहा हूँ kedarkantha का विंटर ट्रैक। हम चार लोग ट्रैक कर रहे हैं, मैं और मानव आए थे साथ में। तो ये हमारे गाइड भाई हैं काकू राणा, और ये उसका कज़न भाई है जिसने हमें ज्वाइन किया है ट्रैक पे, प्रिंस। क्योंकि kedarkantha का जो ट्रैक है और हरकी दून का है, इसके लिए आपको गाइड चाहिए ही चाहिए। आपको बिना गाइड के आपको फॉरेस्ट वाले परमिशन नहीं देंगे ट्रैक करने की। लड़कों को मज़ा आ रहा है यहाँ पे ट्रैक करने में, पूरा स्लिपरी हो रखा है बारिश की वजह से और कीचड़ पड़ा हुआ है पूरा, तो वैसे ही चढ़ना टफ है इस पर, पर इन कीचड़ की वजह से और स्लिपरी हो रहा है। आप लोग जब गियर लेंगे तो मेक श्योर आप लोग स्टिक ज़रूर लें। अगर आप स्नो के टाइम के आसपास आ रहे हो, बारिश हो रही है, snowfall हो रहा है, तो स्टिक ज़रूर लें, क्योंकि जो लोग हैबिचुअल नहीं है इतना ट्रैक करने के, उन लोगों को फिर बहुत मुश्किल हो जाती है। यहाँ से सांकरी से दो ट्रैक हैं जो मैं फेमस हैं। एक है हरकी दून का जो 40 किलोमीटर का है एंड एक है kedarkantha जो कि 11 किलोमीटर का है। kedarkantha तो आपका बरसात छोड़ के हमेशा खुला ही रहता है, पर जो बेस्ट टाइम है आने का वो है जनवरी, फेब, मार्च। तो अभी बात करते हैं आज के वीडियो के स्पॉन्सर की, Lamboda Embo. ये दिल्ली बेस्ड कंपनी है एंड इनकी एक्सपर्टीज़ है यूथ के लिए high quality latest trend apparels में। एंड ये इनकी जैकेट है Lamboda Embo. क्वालिटी ऐसी है इस जैकेट की, मैं kedarkantha का ट्रैक इसमें कर आया हूँ, बहुत ही ज़्यादा वार्म एंड कोजी है। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार जाके ज़रूर देखें। सवाल ये उठता है कि आप लोग यहाँ पहुँचोगे कैसे? kedarkantha और हरकी दून के ट्रैक के लिए आपको सांकरी आना। सांकरी देहरादून से अप्रॉक्सीमेटली 200 किलोमीटर है। देहरादून आप ट्रेन, बस, फ्लाइट कैसे भी पहुँच सकते हो। एंड देहरादून से अगर आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट से आना है तो देहरादून ISBT से एक बस चलती है बस सुबह 6 बजे की, जो सांकरी डायरेक्ट आती है। या फिर आप सीधा डायरेक्टली देहरादून रेलवे स्टेशन से 500 मीटर की दूरी पे है प्रिंस चौक, आप लोग वहाँ से शेयरिंग कैब ले सकते हो पुरोला की। शाम ढलने से पहले अगर आप पुरोला पहुँच जाते हो तो पुरोला से सांकरी तक आपको शेयरिंग कैब मिलती रहती है। अभी ये हालत है, नीचे जाएंगे तो क्या होगा। अभी इतना स्लिप कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ लोग नीचे जाते हुए कितना फिसल के गिर रहे हैं। अपना भी कल यही हाल होने वाला है। अभी आ गया हूँ मैं जूड़ा का तालाब में एंड यहाँ थोड़ा कुछ खाएंगे, बहुत भूख लगी है। ब्रेकफास्ट भी लाइट किया था हमने एंड फिर देखते हैं उसके आगे फिर हम कैंप साइट की तरफ बढ़ेंगे। प्लान ऐसा है कि आज ही आज में हम बेस कैंप तक चले जाएं, सो that कल सुबह समिट करें सनराइज़ के साथ एंड फिर कल ही वापस आ जाएं। Let's see कैसा जाता है। kedarkantha के ट्रैक को आप 3 फेज़ में डिवाइड कर सकते हो। पहला है सांकरी से 4 किलोमीटर की चढ़ाई जो कि है जूड़ा का तालाब। वहाँ से फिर 3 किलोमीटर आगे है आपका Kedarkantha base camp, and base camp से समिट अप्रॉक्सीमेटली 4 किलोमीटर है। तो ऑल इन ऑल 11 किलोमीटर का ये ट्रैक है, चाहे kedarkantha का ट्रैक हो या फिर हरकीदून का ट्रैक हो। एक चीज़ मुझे यहाँ जो काफ़ी ऑकवर्ड लगी, काफ़ी स्ट्रेंज लगी इनफैक्ट, वो ये है कि एक कोई प्राइवेट कंपनी से आपको परमिशन लेनी है। ये मुझे कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया बॉस। और वो प्राइवेट कंपनी 200-500 पर बंदा कुछ भी चार्ज करती है, हमारी वाली ने 200 पर बंदा चार्ज किया। स्कैम चल रहा है खुलेआम। ये जो पहाड़ है ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में आता है, तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से परमिशन लेना मैं समझता हूँ ठीक है, वैलिड है। बट then एक प्राइवेट कंपनी जिसको गवर्नमेंट ने अथॉरिटी दे रखी है, 4-5 कंपनियाँ हैं जितनी भी हैं यहाँ पे, आपको उनमें से किसी एक कंपनी से परमिशन लेनी पड़ेगी। अभी देखो कोई कंपनी आपको परमिशन दे रही है, मतलब इनडायरेक्टली वो कह रही है कि हम अपना गाइड भेज रहे हैं, जबकि गाइड नहीं, गाइड हम खुद लेके आए हैं अपना। तो हमने गाइड अलग किया, कंपनी को अलग पैसा दिया, ठीक है, एंड फिर फॉरेस्ट वालों को अलग पैसा दिया। तो ये देख रहे हो आप कितना बड़ा स्कैम चल रहा है। एंड पहले तो उन्होंने मुझे बोला उत्तराखंड में यही नियम है, फिर मैंने बताया मैं लोकल हूँ, ऋषिकेश का ही हूँ, और मैंने उत्तराखंड में और भी ट्रैक किए हैं, वहाँ तो ऐसा होता नहीं। फिर वो बोलने लगे नहीं ये यहाँ का रूल है, यहाँ तो करना पड़ेगा, एंड इनफैक्ट यहाँ करना ही पड़ेगा जब आप आओगे तो। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं और ज़्यादा ऑल्टीट्यूड पे जा रहे हैं, तो सेम मुंशियारी की तरह आप देखो यहाँ पे भी ट्री लाइन कम होती जा रही है, तो पेड़ कम होते जा रहे हैं। अब जंगल उतना घना नहीं है, एंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आगे जाके ये पेड़ भी पूरे गायब हो जाएंगे एंड पूरा स्नो लाइन आ जाएगी होपफुली। Let's see कैसा है kedarkantha का समिट। हम लोग लेट चले थे क्योंकि हम पहले कोशिश कर रहे थे हरकी दून हो जाए, बट वो नहीं हो पाया। प्लान तो हरकी दून का ही था हमारा, बट then फिर वो नहीं था तो kedarkantha करना पड़ा। तो इस चक्कर में हमें लेट हो गई। हम निकले अप्रॉक्सीमेटली 1 बजे दिन में सांकरी से ट्रैक के लिए। तो रास्ते में जितने भी लोग थे वो बोल रहे थे आप लोग पहुंच नहीं पाओगे किसी भी हालत में। काकू भाई हल्के में ले रहे थे हमें, कह रहे थे कि भाई आज तो नहीं पहुंच पाओगे आप, आज जूड़ा के तालाब ही पहुंचोगे। एंड अभी 5:15 हो रहे हैं, हम ऑलमोस्ट 1 किलोमीटर दूर हैं kedarkantha बेस कैंप से। पहुंच जाएंगे हम टाइम से, शिकारी लौंडे हैं। अभी हम उस साइड से पूरा पहाड़ चढ़ रहे थे, अब हम दूसरी साइड आ गए हैं पहाड़ के टॉप पे आके, बट हमें पीक तक चढ़ते जाना है। पीक अभी भी बहुत दूर है, बेस कैंप 1 किलोमीटर है एंड वहाँ से समिट 4 किलोमीटर है, जो कि हम कल सुबह करेंगे ऑब्वियसली 2-3 बजे निकल के, सो that हम सनराइज़ देख सकें। kedarkantha फेमस इसीलिए है कि वहाँ से सनराइज़ बहुत अच्छा आता है, सनसेट भी आता है ऐसा मैंने सुना है। तो बीते कुछ दिन गुजरात में मैंने आपको खूब सनसेट दिखाए, इस बार आपको सनराइज़ दिखाता हूँ। क्योंकि अभी सीज़न का टाइम चल रहा है तो बहुत भीड़ है इस ट्रैक में। बट बेस्ट पार्ट क्या है कि वो हमें जूडा के तालाब के आसपास ही मिली, क्योंकि शाम को लोग ना आए तो यहाँ से नीचे जाते हैं, ना नीचे से इस समय कोई ऊपर आ रहा है। तो अब जो ट्रैक मुझे पसंद है फाइनली, मैं थोड़ा अकेला या हम 2-4 लोग हैं और इस पूरे स्ट्रेच में अभी कोई नहीं है, तो ये बेस्ट पार्ट है। अब थोड़ा ट्रैक वाली फील आ रही है, वरना ऐसा लग रहा था पिकनिक स्पॉट पे आया हूँ। बहुत भीड़, फील ही नहीं आ रही थी कि ट्रैक कर रहा हूँ। अच्छी खबर ये है कि बादल छा गए हैं, काले बादल खूब अच्छे मात्रा में, और सामने वाले जो पहाड़ों पे वहाँ पे snowfall हो रही है, यहाँ से दिख रही है। तो उम्मीद ऐसी है कि रात को शायद यहाँ भी हो जाए snowfall. क्या पता हम शायद snowfall में ही जा रहे हों समिट देखने। You never know क्या होता है क्या नहीं होता है। Let's see to it, snowfall मिलती है नसीब में या नहीं मिलती है।
मॉर्निंग गाइस, अभी सो के उठा हूँ, मुँह भी नहीं धोया है। एंड यहाँ बहुत बुरी हालत हो गई। हम रात भर जागे हुए थे कि हमें 2 बजे निकलना है एंड सनराइज़ देखना है, बट यहाँ इतना हैवी snowfall हुआ रात को कि हालत ख़राब हो गई हमारी। सारे गाइडों ने मना कर दिया, कोई ग्रुप नहीं गया ऊपर kedarkantha. अभी थोड़ी रुकी थी snowfall एंड दोबारा अब स्टार्ट हो गई है। एंड अब ये लोग कह रहे हैं कि क्या बोलते हैं, जितना जल्दी यहाँ से नीचे चले जाओ उतना बेटर है, वरना यहाँ फंस भी सकते हैं। समिट तो नहीं हो पाएगा, 3-4 किलोमीटर रह गया है। बट then इतना हैवी snowfall है ऊपर, बहुत तेज़ हवा चल रही है रात को, तो हमारा टेंट ही उड़ गया आधा। बहुत बुरी हालत हो गई है यहाँ पे, स्नो बहुत सॉलिड पड़ रही है एंड नीचे जाने के लिए हमारे पास ट्रेल नहीं है अभी।
फाइनली अब हम लोग वापस नीचे जा रहे हैं सांकरी की तरफ। So that is it, thank you so much for watching this video till the end. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को man on road, and मिलते हैं अगली वीडियो में। By the time, love, light, peace.